Reality show Bigg Boss OTT 3 के खत्म होने के बाद से अभी दर्शकों को सलमान खान के शो बिग बॉस 18 को देखने का बेसब्री से इंतजार है। शो के शुरू होने से लेकर कंफर्म कंटेस्टेंट के नाम तक फैंस हर लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है। हाल ही में शो में जाने वाले पहले कंटेस्टेंट के तौर पर शोएब इब्राहिम का नाम सामने आया था, लेकिन एक्टर ने साफ तौर पर मना कर दिया है ये महज अफवाह है और वो शो में नहीं जा रहे। ये तो कंफर्म है कि हर बार की तरह बिग बॉस सीजन 18 को भी सलमान खान ही होस्ट करेंगे। रिपोर्ट्स के मुताबिक बिग बॉस 18 5 अक्टूबर को प्रीमियर होने वाला है। हाल में ही एक नए अपडेट से पता चला है कि बिग बॉस 18 अक्टूबर के पहले शनिवार को लॉन्च होने वाला है। हालांकि अभी तक किसी भी डेट को लेकर कोई पुष्टि नहीं की गई। वहीं शो में जाने वाले कंटेस्टेंट की बात करें तो अभी तक कई स्टार्स के संपर्क किया जा चुका है। हाल में ही बिग बॉस OTT 3 की कंटेस्टेंट पायल मलिक ने भी अपने व्लॉग में कहा था कि उनके पति की दूसरी पत्नी कृतिका मलिक को बिग बॉस 18 के लिए अप्रोच किया गया था। वहीं इंडियन एक्सप्रेसवे की रिपोर्ट के मुताबिक बिग बॉस सीजन 18 का अक्टूबर के पहले शनिवार यानी कि 5 अक्टूबर से टेलीकास्ट होगा। हालांकि इसे लेकर अभी तक कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं की गई। इस बार इस शो को सलमान खान ही होस्ट करेंगे। बिग बॉस OTT 3 को वो अपनी अपकमिंग फिल्म सिकंदर की शूटिंग की वजह से होस्ट नहीं कर पाए थे। वहीं बिग बॉस 18 के कंटेस्टेंट के नाम तो कंफर्म नहीं, लेकिन कई लोगों के अप्रोच करने की खबरें सामने आई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक शो के लिए पायल मलिक, कृतिका मलिक, अर्जुन बिजलानी, करण पटेल, समीरा रेड्डी, सुरभि ज्योति, पूजा शर्मा, शोएब इब्राहिम, DALLJIET KAUR के अलावा कुछ इन्फ्लुएंसर के भी नाम तेजी से वायरल हो रहे हैं। इसमें अभिषेक मल्हान, फैजू, दीपिका आर्या, Dolly Chaiwala, मैक्सटन और ठगेश का नाम शामिल है। इसके अलावा स्प्लिट्सविला 15 के कशिश कपूर, दिग्विजय सिंह राठी और सिवेट तोमर का नाम भी सुर्खियों में है। रिपोर्ट्स के अनुसार बिग बॉस OTT 3 में नजर आए शिवानी कुमारी, विशाल पांडे और अदनान शेख का नाम भी सामने आ रहा है। हालांकि इन सभी नामों को लेकर कोई भी कंफर्म पुष्टि नहीं की गई। मेकर्स की तरफ से ऑफिशियल अनाउंसमेंट होनी बाकी है। बता दें कि सलमान खान का शो बिग बॉस हमेशा विवादों में रहा है। इस शो में आने वाले कंटेस्टेंट के बीच लड़ाई और कंट्रोवर्सी खूब चर्चा में आती है। बिग बॉस OTT 3 की बात करें तो इस शो की ट्रॉफी सना मकबूल ने अपने नाम की। एक्ट्रेस ने न केवल ट्रॉफी बल्कि 25 लाख रुपए कैश प्राइज भी अपने नाम कर ली।